नमस्ते छात्रों, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में समुद्रगुप्त भारत का नेपोलियन अर्थात समुद्रगुप्त के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, इससे पहले वाले वीडियो में हमने समुद्रगुप्त के शासन तथा उसके साम्राज्य विस्तार के बारे में जानकारी प्राप्त की थी। तो आप प्लेलिस्ट में जाके और गुप्त काल में इन सब की इन्फॉर्मेशन आप देख सकते हैं। चंद्रगुप्त प्रथम, घटोत्कच, समुद्रगुप्त और गुप्त वंश, कालिदास, इन सब के बारे में आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो देखिएगा, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे समुद्रगुप्त भारत का नेपोलियन। ठीक है, चंद्रगुप्त प्रथम के बाद उसका सुयोग्य पुत्र समुद्रगुप्त साम्राज्य की गद्दी पर बैठा। वह लिच्छवि राजकुमारी कुमारदेवी से उत्पन्न हुआ था। समुद्रगुप्त न केवल गुप्त वंश के बल्कि संपूर्ण भारत प्राचीन भारतीय इतिहास के महानतम शासकों में गिना जाता है। निसंदेह उसका काल राजनीतिक तथा सांस्कृतिक दोनों ही दृष्टियों से गुप्त साम्राज्य के उत्कर्ष का काल माना जा सकता है। समुद्रगुप्त के बारे में जानकारी प्रदान करने वाले साधन देखिएगा क्या क्या है। सबसे पहले है प्रयाग प्रशस्ति। तो समुद्रगुप्त के इतिहास का सर्वप्रमुख स्रोत उसी का अभिलेख है, जिसे इलाहाबाद स्तंभ लेख अथवा प्रयाग प्रशस्ति कहा जाता है। इसकी रचना उसके संधि विग्रही सचिव हरिसेन ने की थी। कनिंघम के मतानुसार यह लेख मूलतः कौशाम्बी में खुदवाया गया था। इस मत के समर्थन में दो प्रमाण प्रस्तुत किए जा रहे हैं। अभिलेख के ऊपरी भाग में मौर्य शासक अशोक का एक लेख अंकित है, जिसे उसने कौशाम्बी में खुदवाया था। ठीक है, चीनी यात्री वेनसांग अपने प्रयाग विवरण में इसका उल्लेख नहीं करता। प्रयाग प्रशस्ति में कौशल के शासक के रूप में महेंद्र की चर्चा है। कौशल का अभिप्राय दक्षिण कौशल से है, जिसमें आधुनिक मध्य प्रदेश के बिलासपुर, रायपुर और संबलपुर शामिल थे। इसकी राजधानी सिरपुर थी। दक्षिण कौशल को समुद्रगुप्त ने जीतकर अपने राज्य में मिला लिया था। समुद्रगुप्त का कार्यकाल 335 से 375 ईस्वी तक था। इसे भारत का नेपोलियन भी कहा गया है। मध्य काल में मुगल शासक अकबर ने इसे कौशाम्बी से मंगवा कर इलाहाबाद के किले में सुरक्षित करा दिया। प्रयाग स्तंभ पर समुद्रगुप्त के लेख के अलावा अशोक के छह मुख्य लेखों का एक संस्करण, रानी का अभिलेख, कौशाम्बी के महापात्रों को संघ भेद रोकने संबंधी आदेश, जहांगीर का एक लेख तथा परवर्ती काल का एक देवनागरी लेख भी उत्कीर्ण मिलता है। प्रयाग प्रशस्ति में कौशल के शासक के रूप में महेंद्र की चर्चा है। कौशल का अभिप्राय दक्षिण कौशल से है, जिसमें आधुनिक मध्य प्रदेश के बिलासपुर, रायपुर, संबलपुर शामिल थे।
इसकी राजधानी सिरपुर थी। दक्षिण कौशल को समुद्रगुप्त ने जीतकर अपने राज्य में मिला लिया था। समुद्रगुप्त का कार्यकाल 335 से 375 ईस्वी तक था। इसे भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है। ठीक है। मध्यकाल में मुगल शासक अकबर ने इसे कौशाम्बी से मंगाकर इलाहाबाद के किले में सुरक्षित करा दिया। प्रयाग स्तंभ पर समुद्रगुप्त के लेख के अलावा अशोक के छह मुख्य लेखों का एक संस्करण, रानी का अभिलेख, कौशाम्बी के महापात्रों को संघ भेद रोकने संबंधी आदेश, जहांगीर का एक लेख तथा प्रवृत्ति काल का एक देवनागरी लेख भी उत्कीर्ण मिलता है। प्रयाग प्रशस्ति में किया गया वर्णन देखिएगा। इस लेख में समुद्रगुप्त की मृत्यु की तिथि नहीं दी गई है। इसमें अश्वमेघ यज्ञ का उल्लेख नहीं मिलता, जबकि समुद्रगुप्त के सिक्कों में पता चलता है कि उसने अश्वमेघ यज्ञ किया था। अभिलेख के अंत में यह उल्लेख मिलता है कि इस काव्य की रचना उस व्यक्ति ने की है जो परम भट्टारक के चरणों का दास था तथा जिसकी बुद्धि स्वामी के समीप कार्यरत रहने के कारण खुल गई थी। इस प्रशस्ति की रचना समुद्रगुप्त के जीवन काल में ही की गई थी। ठीक है, अब देखिएगा अन्य लेख। तो गया तथा नालंदा से दो ताम्र लेख प्राप्त हुए हैं, जिनमें क्रमशः गुप्त संवत नौ तथा पाँच की तिथियां अंकित हैं। इनमें समुद्रगुप्त का नाम तथा व्याकरण संबंधी अनेक अशुद्धियां हैं। सॉरी, और तिथि भी सही नहीं है। मुद्राएं। समुद्रगुप्त की विविध प्रकार की मुद्राएं उसके जीवन एवं कार्यों पर प्रकाश डालती हैं। उसकी कुल छह प्रकार की स्वर्ण मुद्राएं हमें प्राप्त होती हैं, जो इस प्रकार से देखिएगा। गरुड़ प्रकार, इसके मुख भाग पर अलंकृत वेशभूषा में राजा की आकृति, गरुड़ ध्वज, उसका नाम तथा मुद्रालेख सैकड़ों युद्धों को जीतने तथा रिपुओं का मर्दन करने वाला अजय राजा स्वर्ग को जीतता है, उत्कीर्ण मिलता है। ठीक है। धनुर्धारी प्रकार, इनके मुख भाग पर सम्राट धनुष बाण लिए हुए खड़ा है तथा मुद्रालेख अजय राजा पृथ्वी को जीतकर उत्तम कार्यों द्वारा स्वर्ग को जीतता है। यह वाक्य उत्कीर्ण है। पृष्ठ भाग पर सिंह वाहिनी देवी के साथ उसकी उपाधि अप्रतिरथ है अंकित है। परशु प्रकार के सिक्के, तो मुख भाग पर बाएं हाथ में परशु धारण किए हुए राजा का चित्र तथा मुद्रालेख कृतांत परशु राजा राजाओं का विजेता तथा अजय है, उत्कीर्ण है।
ये चित्र उत्कीर्ण है और पृष्ठ भाग पर देवी की आकृति तथा उपाधि कृतांत परशु अंकित है। अश्वमेघ प्रकार के सिक्के। ये सिक्के समुद्रगुप्त द्वारा अश्वमेघ यज्ञ किए जाने के प्रमाण हैं। इनके मुख भाग पर यज्ञ यूप में बंधे हुए घोड़े का चित्र तथा मुद्रालेख राजाधिराज पृथ्वी की जीतकर तथा अश्वमेघ यज्ञ का अनुष्ठान कर स्वर्ग लोक की विजय करता है, उत्कीर्ण है। पृष्ठ भाग पर राजमहिषी अर्थात दत्तदेवी की आकृति के साथ साथ अश्वमेघ पराक्रम है अंकित है। व्याघ हनन प्रकार के सिक्के। मुख्य भाग पर धनुष बाण से व्याघ्र का आखेट करते हुए राजा की आकृति तथा उसकी उपाधि व्याघ्र प्रकार कर्म है अंकित है। पृष्ठ भाग पर मकर वाहिनी गंगा की आकृति के साथ साथ राजा समुद्रगुप्त उत्कीर्ण है। इस प्रकार के सिक्कों से जहां एक और उसका आखेट प्रेम सूचित होता है, वहीं दूसरी ओर गंगा घाटी की विजय का भी पता चलता है। वीणा वादन प्रकार के सिक्के। मुख भाग पर वीणा बजाते हुए राजा की आकृति तथा मुद्रा लेख महाराजा धीराज श्री समुद्रगुप्त है उत्कीर्ण है। पृष्ठ भाग पर हाथ में कान को पिया लिए हुए लक्ष्मी की आकृति अंकित है। इस प्रकार के सिक्कों से उसका संगीत प्रेम सूचित होता है। ठीक है, तो देखिएगा हमने समुद्रगुप्त के बारे में इस वीडियो में जान जानकारी प्राप्त की कि भाई उसके बारे में हम हमें कौन से स्रोतों से पता चलता है, तो ज़्यादातर उसके सिक्कों से जानकारी मिलती है। तो इसी प्रकार से हम आपको और भी information YouTube channel India old age पे दिखाएंगे। तब तक बने रहें YouTube channel India old age पे।